नमस्कार आप सबको, स्वागत है मेरे चैनल चेसिंग दरूट्स में ब्रिटिश कोलोनियल पीरियड इंडिया में लगभग 200 साल तक मौझूद रहा इस दोरान ब्रिटिशस ने कई तरीकों से इंडियन सब कॉंटिनेंट पे अपना कंट्रोल जमाया जिनमें से चाहे भारत के राच परिवारों में उत्तरा धिकारी का अभाव होने की वज़ा से डॉक्ट्रिन ओफ लाप्स जैसी पॉलिसी अपना ना हो या फिर भारत के राजाओं की सेना के उपर अपना कंट्रोल रखने के लिए सबसिडिरी अलायंस या रिंग फेंस पॉलिसी का इस्तेमाल करना हो अगर हम इंडिन आमी के एविलूशन के बारे में शुरुवात से समझना चाहें तो हमें सत्रवी स्यताबदी में पहुँचना पड़ेगा सन 1600 के समय में ब्रिटिश सिर्फ एक ट्रेडिंग कंपनी के रूप में भारत को एक बड़े मार्केट प्लेस की तरह देखा करते थे उस वक्त ब्रिटिश अपनी सेटिल्मिंट्स को बचाने के लिए ब्रिटिश मिलिटरी का यूज किया करते थे लेकिन American War of Independence जो की सन 1775 से 1783 के दोरान लड़ी गई थी उसके बाद Britishers को ऐसा महसूस हुआ कि जिस तरह अमेरिका ने अपनी आजादी के लिए क्रांती करी जिससे ना से Britishers को एक बहुत बड़े माहधुईग का टुकड़ा गवाना पड़ा बलकि आगे जाकर 1789 में फ्रेंच रेवल्यूशन को भी प्रेंडना दी इन सब कार्णों की वज़ा से इंडियन सेटल्मेंट्स भी भविश्य में खत्रे में ना पड़े इसलिए Britishers को एक full-fledged battalions जिसमें local Indians को शामिल करने की जरुवत पड़ी शुरुवात करते हैं इंडिया की सबसे पुरानी battalion जो की मदरास रेजिमेंट के नाम से हम सब जानते हैं मदरास रेजिमेंट असल में 1758 में बनी थी Britishers ने मदरास रेजिमेंट के डेपलॉइमेंट फर्स टाइम कारनाटिक वार्स को लड़ने के लिए किया था जो की Britain और France के बीच में इंडिया के पूर्वी तटों को कंट्रोल करने के लिए लड़ी गई थी जिन में मदरास, पॉंडिचरी और कडलोर सेटमिन्स भी शामिल थी भारते फॉज खड़ी करने की प्रक्रिया में एक ऐसा दोर आया जब 1857 की क्रांती जिसमें भारते सिपाई जैसे मशूर शहीद मंगल पांडे ने भी विद्रो की बागबोर समभाली इस विद्रो को सिपाईयों के बीच में फिर से ना उभरने के लिए अंग्रेजी शासकों ने एक तरीका सूझा जिसमें हर एक भारते ब्रिगेट के साथ एक ब्रिटिश या गोर्खा बटालियन जुड़ी हुई थी सन 1889 के दोरान इडन कमिशन द्वारा ये सुझाव दिया गया कि हर एक इनफैंट्री ब्रिगेड में दो ब्रिटिश और दो इंडिन ब्रिटालियन्स मौझूद रहेंगी कमिशन ने एक कैविलरी ब्रिगेड में एक ब्रिटिश रेजिमेंट को भी जोड़ना सही समझा आगे इडन कमिशन के साथ साथ किचनर्स री ओगनाईजेशन जोकी 1903 में रिलीज करी गई थी और 1912 में गठित आमी इन इंडिया कमिटी ने इनी पहलू पे अपना समर्थन व्यक्त किया डिफेंस डिपार्टमेंट के अनुसार ये सब सुझाब ब्रिटिश और इंडियन चूप्स में एक बैलन्स बनाने के लिए करे गए थी लेकिन असल में इसका उद्देश था कि 1857 जैसी क्रांती भविश्य में सैने बलों में ना उभरे लेकिन आगे जाकर लॉर्ड करजन ने इंडियन्स को ऑफिसर कैड़र में शामिल करने के लिए सुझाव दिया लेकिन कमार्ड पोस्टिंग्स के लिए उनको ठीक नहीं ठैराया बलकि उनको वाइसरोई को अपनी सर्विस देने के लिए सेरिमोनियल चीजों के लिए नियुक्त किया जाता था प्रथम विश्व युथ के बाद भारते नेताओं ने इंडियन मिलिटरी परसनल्स को भी ब्रिटिश मिलिटरी परसनल्स की तरह एक जैसा ट्रीट्मेंट मिलने की मांग रखी अंग्रेजों ने इसका बखो भी विरोध किया क्योंकि उनके हिसाब से ये ना सिर्ष सुरक्षा कार्णों के मामले से ठीक रहा और ना ही ये यंग ब्रिटिश सैनिकों के बीच एक अच्छा संदेश भेशता जिससे वो आमी जोइन करने में अपनी रूची रख सके इस इशू से निपटने के लिए 1923 में इंडिनाइस्ट यूनिट स्कीम को लॉंच किया गया जिसमें इंडिन ओफिसर्स की पोस्टिंग आठ इंडिनाइस्ट यूनिट्स में करी जा सकती थी जोकि उन्ही के लिए रिजर्वट रखी गई थी ये स्कीम इस चलते भी आजमाई गई थी कि इंडिन ओफिसर्स के लिमिटेड एक्स्पिरेंस को माप सके जिससे आगे मिलिटरी इंडिनाइसेशन को और मजबूती मिल पाए लेकिन ये स्कीम इंडिन ओफिसर्स के बीच में काफी बहिश्कृत करी गई क्यूंकि जहां ब्रिटिश मिलिटरी परसनल्स को अपना कोई भी यूनट चुनने की छूट दी जाती थी वहाँ इंडिन्स को सिर्फ आठ यूनट्स में से एक को चुनना पड़ता था ये इंडिनाइस्ट यूनट स्कीम दुत्य विश्वयूयुत तक चलती रही सिर्फ 1941 के बाद इंडिन मिलिटरी ओफिसर को किसी भी जगा डिपलॉय करने की इजाज़त थी उस दौरान कुछ ब्रिटिश कमांडिंग ओफिसर जान भूच के इंडिनाइसेशन करने के एक्सपेरिमेंट को अंजाम नहीं देते थे और वो अच्छे इंडिन मिलिटरी परसनल्स को बटालियन से दूर रख एक्स्ट्रा रेजिमेंटल पोस्टिंग्स पर भेज दिया करते थे दुत्वय विश्वयूयुत के दौरान ब्रिटिशस ने इंडिन आमी में काफी इंडियन्स को भरती किया युद से पहले ब्रिटिश इंडिन आमी में केवल 528 इंडियन्स थे जो कि 1945 के दौरान जब युद खतम हो गया था उनकी गिंती बढ़के 25 गुना तक हो चुकी थी लेकिन उस दौरान भी इंडिन आफिसस को 113 व्यवार जेलना पड़ा ना सिर्व महत्वपून पद पाने के लिए बलकि उनके वेतन दूसरे ब्रिटिश ओफिसस की अपेक्षा में काफी कम थे इन सब के पीछे कई कारण थे जिन में से सबसे पहला कारण था 1857 में फौज के विद्रू का ब्रिटिशस इस इंसिडेंट के बाद इंडिन मिलिटरी परसनल्स के उपर कभी अपना भरोसा नहीं रख पाए दूसरा कारण था कि ब्रिटिश मिलिटरी आफिसस को इंडिन मिलिटरी आफिसस की योगिता के उपर संदेय था जिसकी वज़ा से उनको युनिट्स को कमांड करने के काम से दूर रखा जाता था हाला कि उस दोरान इंडिया में कुट इंडिया मुव्मेंट जैसा संघर्श चल रहा था जहां इंडियन आमी में इंडियन पर्सनल्स के साथ भेदभाव होने के उपर भी बात उठने लगी जिससे आगे चलकर ब्रिटिशस के उपर दबाव वना कि वो इसको लेकर आगे कड़े कदम अपनाए ब्रिटिशस ने तीन बटालियंस में औल इंडिया ब्रिगेट को एक्सपेरिमेंटल तौर पे स्थापित किया 51st इंडियन ब्रिगेट इंडिनाइजेशन के प्रोसेस से जोड़ी गई जिसको बर्मा के अरेकन हिल्स में जापानियों के साथ लड़ने के लिए डिपलोई किया गया था जिसे आगे जाके बैटल ओफ कैंगोर के नाम से जाना जाता रहा 51st इंडियन ब्रिगेट ने और अलाइट फोर्सेस के साथ मिलके जापानियों के उपर भारी शती पहुँचाई जिससे आगे जाके इंडियन मिलिटरी परसनल्स का मनुबल और मजबूत हुआ तीन इंडियन कमांडर्स को बैटल ओफ कैंगोर में अपने अद्भुद योगदान देने के लिए दिस्टिंग्विष्ट सर्विस ओर्डर के रूप में अवार्ड दिया गया भारत के अजाद होने के बाद इंडियन आमी के यूनिट्स दो हिस्सों में बांटे गये थे जिसमें दो तिहाई हिस्सा डोमेनियन आफ इंडिया को सौपा गया और एक तिहाई हिस्सा डोमेनियन आफ पाकिस्तान को दिया गया था ये जो हिस्से इंडिया और पाकिस्तान में बांटे गए थे आगे चलकर आज की समय में इंडियन आमी और पाकिस्तान आमी में मौजूद है ये विडियो एंड तक देखने के लिए धन्यवाद प्लीज दू लाइक, शेर और सब्सक्राइब आज चानल